जैसरी राधिक्रिष्ण आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है आईए सुनते हैं बारहो महीने में सुने जाने वाली चौथ माता की कहानी प्रत्यक महा के क्रिष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथी के दिन गणेश चतुर्थी का ब्रत्य किया जाता है क्रिष्ण पक्ष में पढ़ने वाली चतुर्थी को संकष्टी चतुर्थी और शुक्ल पक्ष में पढ़ने वाली चतुर्थी को विनायक चतु माना जाता है इस दिन पूरे बिती विधान के साथ भगवान गणेश्री का पूजन करना चाहिए इस व्रत को खास कर इस्तिरिया जो की अपने संतान की रक्षा है तो इस व्रत को धारन करती है वैसे इस व्रत को इस्तिरिया पुरुष कोई भी धारन कर सकते हैं भगवान गणेश्जी का सबसे पहले पूजन किया जाता है और जो भी भगवान का पूजन करते हैं इससे भगवान गणेश्जी उनके सभी परकार के विग्न और बाधाओं को दूर कर देते हैं तथा शुक और शम्रिद्धी का आसिरवाद परदान करते हैं इस बार भादरपद मास कृष्ण पक्ष संकष्टी चतुर्थी तिथी प्राडंब समय जो की दो सितंबर दोहजार तैईस दिन शनी बार रातरी आठ बचकर पचास मिनट और चत सभी सुद्ध रूप से 3 सितंबर 2023 दिन रवी बार को सभी ब्रत्त को धारन करेंगे और इस दिन जो चंद्रोदे का समय होगा वो समय रातरी आठ बचकर पचास मिनट जो की 3 सितंबर को चंद्रोदे का समय है तो इस समय में अगर बादल के चलते चंद्रमा दिखाई नहीं करें और अक्षत पुष्पदूप दीप आदी से पूजन करके फिर ब्रत्त को पूर्ण कर सकते हैं सुर्योदे का जो समय है दो सितंबर को वह समय सुभा पांच बचकर 49 मिनट और सुर्यास्त साम 6 बचकर 15 मिनट राहु काल का जो समय होगा वह समय साम 4 बचकर 41 मिनट सेले करके साम 6 बचकर 15 मिनट तक राहुकाल का समय होगा राहुकाल समय के दोरान कोई भी शुहकारिय या पूजन आदी का कारिय या नया कारिय नहीं करना चाहिए यह लाव प्रत्द नहीं होता है इस बात का ध्यान रखे इस दिन भगवान गड़ेश जी का पूरे बिधी विधा अरपीत करे यग्यों पवी चढ़ाए फिर अकष चंदन पुषप घगवान गड़ेश जी को अरपीत करे दुरबादल भगवान गड़ेशि जी को अवश्य अरपीत करे गड़ेश जी को सिंदूर चढ़ाय जाता है तो इ glands सिंदूर चढ़ाय ंफिर धूप और दीप द शन्न होते हैं नविद्धिका भूग लगाने के बाद जल से आच्मनी करवाएं मुक्षुद्धी के लिए पान पत्र सुपारी लोंग इलाईची के साथ में अर्पित करें द्रब्य दक्षिना चढ़ाएं और फिर संकष्टी चतुर्थी व्रत्य का कथा सरवन करें भगवा कथा के अनुसार एक नगर में एक बोठी मा रहती थी वह अपने बेटे की सलामती के लिए बारा महीनों की चौत का ब्रत्य करती थी हर चौत को पंसारी से थोरा सा गुड़ और घी लेकर चार लट्डू बनाती एक बेटे को दे देती एक से पूजा करती एक हतकार के लिए निकालती और एक चांद उगने पर खुद खा लेती थी एक बार उसका बेटा ताई से मिलने गया ताई ने चौत का ब्रत्य रखा था ताई से पूछा मा तो बारह चौत करती है ताई बोली तीरी मा तीरी कमाई से तरमाल खाने के लिए बारह चौत करती है तू परदेश जाये तो वह एक भी चोथ नहीं खड़ेगे। लड़की को लगा ताई सच कह रही है। घर आकर मा से कहा कि मा मैं परदेश जा रहा हूँ। यहां तु मेरी कमाई खाने पीने में ही उड़ा देती है। मा ने समझा कर रोकना चाहा पर बेटा नहीं माना। मा ने उसे साथ ले जाने के लिए चोथ माता के आखे दिये और कहा मुसीबत में ये आखे तेरी मदद करेंगे। वह आखे लेकर वहां से रवाना हो गया। घूमते हुए एक नगर में जा पूँचा। उसने देखा एक बूढी मा रोती जा रही थी और पूआ बनाते जा रही थी। उससे कारण पूछा तो बूढी मा ने कहा कि बेटा इस नगर की पहाड़ी पर एक देते रहता है। पहले वह नगर में आकर कई लोगों को खाने के लिए मार देता था। अब राजा हर घर से एक आदमी देते के पास भेजता है और आज मेरे बेटी की बारी है इसलिए मैं रो रही हूं और उसी के लिए पूए बना रही हूं। वह बोला तो पूए मुझे खिला दे तेरे बेटी की जगा मैं चला जाता हूँ। बूढी मा ने खीर पूए उसे खिला दिये। खाप पीकर वह सो गया रात को राजा के सैनिक आये तो बूढी मा ने उसे भेज दिया देते के सामने पहुँचने पर उसने चौत माता की आखे देते की तरफ फेक कर कहा कि है चौत माता यदि मेरी मा मेरी सलामती के लिए व्रत करती है तो देते का सिर कटकर गिर जाए, तुरंत देते का सिर कट गया, लड़का वापस आ गया, राजा उसे उपहार दे कर वहाँ से विदा किया, चलते हुए एक दूसरे राजा के नगर में वज़ा पहुचा, इस राजे में आवा तभी पकता था जब एक इंसान की बली दी जात कि है चौत माता यदि मेरी माँ मेरे लिए ब्रत्त करती है तो आवा मेरी बली के बिनाही जट से पक जाए आवा तुरंद पक गया आवे में से मिट्डी की जगह सोने चांदी के बरतन निकले अंदर से लड़का बोला बरतन धीरे धीरे निकालना मुझे लग नहीं जाए राजा ने उसे निकल बाया और पूछा कि इस आवे से तुम कैसे बच गए लड़के ने बताया कि उसकी माँ चौत माता का व्रत्त करती है व्रत्त के कारण ही वह बच पाया राजा को विश्वास नहीं हुआ उसने एक चांदी की सुराही मंगवाई और कहा कि तु सुराही की नली से निकल कर दिखाओ तभी मुझे विश्वास होगा लड़के ने चौत माता को याद करके आखे सुराही में डाल दी और कहा कि मैं भवरा बनो सुराही से निकलू लड़का भवरा बनकर सुराही से निकल गया राजा ने खुश होकर राजकुमारी की साधी उसके साथ करवाई और सभी लोग को चौत माता का व्रत्त करने को कहा उसे मा की याद आई, उसने राजा के पास जाकर खुद के नगर जाने की एक्षा जाहिद की, राजा ने रथ, घोड़ा, हाथी और खुब सारा दान दहेश देकर उन्हें बिदा कर दिया, चौत के दिन अपने नगर पहुचा, वह अकेला पंसारी के यहां मा का इंतजार करन सोचा, चौत है, तो मा यहां जरूर आएगी, थोरी देर बाद लकडी टेकती हुई, मा आती दिखी, उसकी मा की आखों में जाले आने के कारण दिखना कम हो गया था, लड़के ने जान बूझ कर अपना पैर लकडी में लगा दिया, और कहने लगा कि बलरे पूत काटी मेर पैट के लगा दि, मा ने उसे नहीं पहचाना, और कहने लगी, भईया, मुझे चाहे कितनी भी गाली दे दो, पर मेरे बेटे को कुछ मत कहना, बेटा मा की चरणों में गिर पड़ा, और कहा, मा, मैं तेरा ही बेटा हूँ, मुझे माप कर दो, मा ने उसे गले से लगा लिय नगर के लोग ने बिश्वास नहीं किया, कि वह उसी का बेटा है, बुढ़ी मा ने चौत माता को याद करके कहा, कि हे चौत माता, यदि मैं अपने बेटे के लिए ब्रत्त करती हूँ, तो मेरे अस्तन में दूद भर जाए, और उसकी धार मेरे बेटे के मुह में गिरे, मा चौत माता, जैसे बुढ़ी मा और उसकी बेटी की सहायता की, वैसे हमारी भी करना, कहानी कहने, सुनने और हुंकारा भरने वाले पर अपनी कृपा बनाये रखना, तो बोलिये प्रेम से चौत माता की जै, भगवान गणेश की जै, सरवदेवी देवता की जै, इसी प्रका आसकी चौत का ब्रत्धारन करते हैं, इस दिन भगवान गणेश चौत माता का पूजन करते हैं, और फिर चंदरदेवता को अर्ग परदान करते हैं, इससे भगवान गणेश और चौत माता प्रशन हो करके, अपने भगतों के सभी प्रकार के दुख और कष्ट को दूर कर प्राप्त होता है तो आसा करता हूं यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो ऐसे ही ज्यान बर्धक जानकारिया प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें साथ में वेल आइकन घंटी को दबाए ता सरी रादे किष्णा धन्यवाद